Good morning friends, welcome to today's lecture of vibro sifter. Friends, आज के इस लेक्चर में बेसिकली मैं आपको ये बताऊंगा कि Vibro sifter क्या होते हैं, इनको कितने तरीके से क्लासीफाई किया जाता है, इनके बेसिक एप्लीकेशंस कैसे होते हैं और इनकी वर्किंग प्रिंसिपल क्या होता है। बिफोर स्टार्टिंग टुडेज लेक्चर, अगर आपको मेरे लेक्चर्स अच्छे लगते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जितना ज़्यादा पॉसिबल है उतना ज़्यादा वीडियोस को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड से शेयर कीजिए। मेरा ये जो लेक्चर है इसके PDF का लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, जिसको भी ये डाउनलोड करना है वहाँ पे जाके इजीली डाउनलोड कर सकता है। Starting with today's lecture of vibro sifter. सबसे पहले हम बात करते हैं वर्किंग प्रिंसिपल क्या होता है Vibro sifter का। तो ये काफ़ी सिंपल डिवाइस होता है। अगर हम Vibro sifter की बात करें, आप इस डायग्राम को गौर से देखिए तो सबसे पहले इसमें ये टॉप पोर्शन है, यहाँ से मटेरियल को फीड किया जाता है। आफ्टर that ये मटेरियल नीचे की तरफ ड्रॉप होता है। आप उसके बाद में आप यहाँ पे देखिए तो यहाँ पे मैस लगी हुई है। मैस फ्रेंड्स मतलब नॉर्मल जैसे छन्नी घर में हम यूज़ करते हैं आटा छानने के लिए, उस तरीके की यहाँ पे अलग अलग साइज़ की मैस लगाई जाती हैं, डिपेंडिंग अपॉन कि कौन से पार्टिकल साइज़ का मटेरियल आपको आइसोलेट करना है। लाइक अगर आप इस डायग्राम में देखेंगे तो इस डायग्राम में देखिए बेसिकली दो मैस लगाई गई हैं, सॉरी या इस डायग्राम में आप देखेंगे तो तीन मैस लगाई गई हैं, एक, दो और तीन। जो आप मटेरियल टॉप से फीड कर रहे हैं, इसमें जो मटेरियल पहली मैस पे फीड के साइज़ के हिसाब से मैच कर रहा है वो टॉप वाले आउटलेट पोर्ट से आउट हो रहा है, जो उससे थोड़ा फाइन मटेरियल है उससे पास हो रहा है वो मटेरियल नीचे आ रहा है और वो दूसरी सीव से पास हो रहा है। जो उससे कोर्सर मटेरियल है वो और नीचे आ रहा है और वो उसके नीचे के उससे पास हो रहा है। तो डिपेंडिंग अपॉन साइज़, जो सबसे बड़े पार्टिकल्स हैं वो टॉप वाले से बाहर हो रहे हैं, सेकंड साइज़, मिडल और थर्ड साइड आपका bottom. So depending upon upon our requirement, ये बेसिकली डिपेंड करता है कि हम उसमें कितनी मैस यूज़ कर रहे हैं। अगर मेरे को सिंगल तरीके के पार्टिकल्स को सेपरेट करना है तो मैं एक सिंगल तरीके की मैस यूज़ करूँगा। ये बेसिकली सिलेक्शन आपके रिक्वायरमेंट के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कितने तरीके के पार्टिकल्स उसे आइसोलेट करने हैं। आफ्टर that bottom में आप देखेंगे तो यहाँ पे एक इलेक्ट्रिक मोटर दी रहती है, जिस मोटर का काम ये रहता है, और यहाँ पे स्प्रिंग्स दी रहती हैं। इस पूरे के पूरे सेटअप को वाइब्रेशंस प्रोवाइड करना, because ये जितनी ज़्यादा वाइब्रेशंस होंगी उतना ही ये जो सेपरेशन है मीन्स अपने आप पॉसिबल होता है। Because जब आपकी मैस वाइब्रेट करेगी तो उसमें जो पार्टिकल्स हैं वो आपस में ड्यू टू वाइब्रेशन आपस में एक दूसरे से सेपरेट होंगे। जो आपके मीन्स फाइनल पार्टिकल्स हैं वो नीचे की तरफ ड्रॉप हो जाए हो जाएंगे और जो लार्जर साइज़ के पार्टिकल्स हैं वो मैस के टॉप में छूट जाएंगे। इसमें हेल्प करने के लिए बेसिकली ये मोटर दी जाती है जिसका काम रहता है ओनली वाइब्रेशंस प्रोवाइड करना।
अगर आप इसकी थ्योरी देखेंगे तो मटेरियल जो है जिसको हमें सेपरेट करना है उसको हॉपर के टॉप से फिट किया जाता है, जैसे मैंने आपको बताया। Power the machine from the mains, जो ये नीचे दिखाया गया है। The vibrating motor will be energized causing a vibrating motion. जैसा कि मैं आपने आपको पहले बताया कि जैसे ही आप इसको पावर सप्लाई देंगे ये मोटर आपकी वाइब्रेशन शुरू कर देगी। जो स्क्रीन है वो उस वाइब्रेशन के हिसाब से लार्जर साइज़ के मटेरियल को ऊपर कर देगी और छोटे साइज़ के मटेरियल को अपने से पास होने देगी। तो अगर हम बात करते हैं वाइब्रोसिफ्टर्स की, तो इसका वर्किंग प्रिंसिपल यही है जो मैंने आपको बताया और ये काफ़ी इजी है। नाउ अगर हम बात करते हैं एसेंशियल कंपोनेंट्स क्या होते हैं वाइब्रोसिफ्टर्स के, तो पहला होता है हाई क्वालिटी स्प्रिंग्स, जैसा कि मैंने आपको लास्ट डायग्राम में दिखाया। बिकॉज इन स्प्रिंग्स का काम रहता है it allows the entire upper section of the machine to vibrate freely. Because इनकी ही वजह से जो अपर सेक्शन होता है पूरा का पूरा वाइब्रोसिफ्टर का, वो फ्रीली वाइब्रेट होता है। Second, it helps minimising the power consumption, इसकी वजह से मेरा पावर कंजम्पशन भी कम होता है। Third is it acts as damper, preventing any transmission of vibration to the floor. और थर्ड, ये एज डैम्पर काम करते हैं और किसी भी तरीके का जो वाइब्रेशन होता है वो फ्लोर तक नहीं ट्रांसफ़र होने देते हैं। नेक्स्ट वन, एक वाइब्रेटरी इलेक्ट्रिक मोटर, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया, इसका काम रहता है जस्ट वाइब्रेशंस प्रोवाइड करना। Third one is screen structures, ये वो स्ट्रक्चर्स होते हैं जिनके ऊपर बेसिकली सीव्स को फिट किया जाता है। ये सीव्स डिपेंडिंग अपॉन कौन तरीके का मटेरियल आपको सेपरेट करना है, ये उसके हिसाब से इनका साइज सेलेक्ट किया जाता है। And finally the outer casing, जिसका काम रहता है कि कोई भी डस्ट पार्टिकल्स बाहर की तरफ मूव ना करें और एक आइसोलेटेड वे में सारी की सारी एक्टिविटी हो। ये जस्ट एक स्ट्रक्चर है जो ये पूरे के पूरे उसको सपोर्ट करता है। अब हम बात करते हैं कि टाइप्स की, अगर हम बात करते हैं वाइब्रोसिफ्टर्स की, तो बेसिकली इनको दो तरीके से क्लासीफाई किया जाता है। एक होता है आपका साइज़ के ऊपर, इसका साइज़ बेसिकली वेरी करता है 12 इंच से लेके 72 इंच तक। And second basically number of sieves के ऊपर। जो नंबर ऑफ सीव्स होती हैं ये हमारी बेसिकली डिपेंड करती हैं कि हमें किस तरीके के पार्टिकल्स को सेपरेट करना है या फिर किस साइज़ के पार्टिकल्स को सेपरेट करना है। ये हमारी रिक्वायरमेंट के ऊपर डिपेंड करता है। ये सिंगल सीव भी हो सकता है और मल्टी सीव भी हो सकता है। याद रखिएगा, it depends only on your requirements. Now अगर हम बात करते हैं इंपॉर्टेंट फीचर्स क्या होते हैं वाइब्रेटिंग सिफ्टर मशीन्स के, तो इसका जो सबसे पहला इंपॉर्टेंट फीचर होता है वो ये है कि इसका जो डिज़ाइन है वो काफ़ी कॉम्पैक्ट है and it is easily portable.
Second one, it guarantee low noise operations and high speed operations. Third one, energy efficient equipment है ये। Next one, it uses a flame proof motor material. इसके केस में फ्लेम प्रूफ मोटर मटेरियल का भी यूज़ किया जा सकता है। Next, made from high grade stainless steel. Best better dust handling capability, इसकी डस्ट हैंडलिंग कैपेबिलिटी काफ़ी अच्छी रहती है। Many screen options are available such as double, triple और even more than that we can go for. It is easy to dismantle and clean. इसकी डिसमेंटलिंग और क्लीनिंग काफ़ी ईजी है। Adjustable vibratory motion, vibratory motion की वाइब्रेशंस भी आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। It has robust design. It is easy to install and operate. इसका इंस्टॉलेशन और ऑपरेशन काफ़ी ज़्यादा ईजी होता है। Design should allow for easy and fast changing of sieves. It guarantee high performance, durable to guarantee a long service life span, thereby reducing the maintenance cost. इसके केस में जो फाइनली मेंटेनेंस कॉस्ट होता है वो भी काफ़ी कम होता है। Now moving to next slide, applications of vibrating sifting machines. अगर हम इनके एप्लीकेशंस की बात करते हैं तो इसको बेसिकली यूज़ किया जाता है फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज़ में, research लेबोरेटरीज़ में, कॉस्मेटिक्स में, केमिकल प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज़ में, फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज़ में एंड एग्रीकल्चर इंडस्ट्रीज़ में। सो फ्रेंड्स, आज के लेक्चर में बस इतना ही। अपने नेक्स्ट लेक्चर में बेसिकली हम डिस्कस करेंगे कि रिलेटिव वोलेटिलिटी क्या होती है, उसका क्या इंपॉर्टेंस है एंड डाल्टन्स लॉ क्या होता है। So till then, good bye, have a nice day.